Hello friends, welcome to F D S pharmacy. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो वो फार्माकोलॉजी का चैप्टर नंबर टू है, drug acting on peripheral nervous system, इसका लेक्चर नंबर एट है। इससे पहले हम लेक्चर्स में टॉपिक्स कवर कर चुके हैं इस चैप्टर के, और आज की क्लास में हम टॉपिक्स कवर करने वाले हैं ये सारे। सबसे पहले हम देखेंगे लोकल एनेस्थीसिया क्या होता है, उसके Classification देखेंगे, फार्माकोलॉजिकल एक्शन देखेंगे, Indication देखेंगे, Contraindication देखेंगे और डोजेज देखेंगे। इन सारे टॉपिक्स को आज की क्लास में हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। अगर आप इनकी पीडीएफ नोट डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, F D S pharmacy dot in से, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे हम डेली अपडेट डालते रहते हैं, जिससे क्या है आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लोकल एनेस्थीसिया के बारे में। The drug or used to block the sensation in limited area are called local anaesthesia, यानी लोकल एनेस्थीसिया और एक और होता है जनरल एनेस्थीसिया, जो कि हम नेक्स्ट चैप्टर मतलब आने वाले चैप्टरों में पढ़ेंगे। यानी जो लोकल एनेस्थीसिया क्या होता है कि अगर आपके कहीं पे चोट लग गई है, जैसे इसमें एग्जांपल देखिए यहाँ पे लग गई है, तो इसे क्या करेंगे, हम इसमें लोकल एनेस्थीसिया देंगे। क्यों? क्योंकि हमको खाली ये एरिया है इसका सेंसेशन ब्लॉक करना है। क्यों? क्योंकि हम इनके स्टिचेस लगा सकें, ठीक है, इसलिए। तो अगर हमें स्पेसिफिक कोई एरिया को सेंसेशन को रोकना हो या बंद करना हो तो हम उसमें क्या यूज़ करते हैं, जो लोकल एनेस्थीसिया। अगर हमें पूरी बॉडी का सेंसेशन बंद करना हो उसमें हम यूज़ करते हैं जनरल एनेस्थीसिया, जो कि आप आने वाले चैप्टरों में पढ़ोगे, ठीक है, समझ गए। यानी लोकल एनेस्थीसिया क्या होता है, अगर हमें पर्टिकुलर बॉडी में पर्टिकुलर स्पेस मतलब एक बॉडी में पर्टिकुलर जगह का सेंसेशन हमें रोकना है या मतलब ब्लॉक करना है, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, लोकल एनेस्थीसिया, ठीक है। तो आप ये डेफिनेशन भी देख सकते हो। और हम क्या बोल सकते हैं, we say the drugs used to abolish the sensation perception over a local area are called local anaesthesia. यानी इसका भी सेम मतलब है, यानी हमें किसी भी लोकल एरिया पे सेंसेशन रोकना है या ब्लॉक करना है तो हम यू, क्या यूज़ करते हैं, लोकल एनेस्थीसिया, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है लोकल एनेस्थीसिया क्या होते हैं। अगर हमें किसी भी लोकल एरिया या पर्टिकुलर बॉडी के पार्ट पे सेंसेशन बंद ब्लॉक करनी है तो हम क्या यूज़ करेंगे, लोकल एनेस्थीसिया। नेक्स्ट अब हम देखते हैं Classification. तो Classification में बात करें तो दो तरह की होती है, एक होती है इंजेक्शनेबल इंजेक्ट मतलब एनेस्थीसिया, एक होती है सरफेस एनेस्थीसिया। इंजेक्शनेबल एनेस्थीसिया में दो तरह की होती है, एक होती है शॉर्ट ड्यूरेशन, इंटरमीडिएट ड्यूरेशन और लॉन्ग ड्यूरेशन। शॉर्ट ड्यूरेशन के एग्जांपल है प्रोक्रीन, और इंटरमीडिएट मतलब इंटरमीडिएट क्या है, लिनोडोक्रीन भी बोल सकते हैं, लिग्नोक्रीन भी बोल सकते हैं। और लॉन्ग ड्यूरेशन की बात करें टेट्राक्रीन।
ठीक है, ये आपको एग्जाम्पल जरूर याद रखने हैं, एग्जाम्पल में फिंगर ब्लैंक्स में पूछे जा सकते हैं। सरफेस एनेस्थीसिया की बात करें तो कोकेन हो गया और लेगिनोक्रीन हो गई। ठीक है, क्या है, कोकेन और लेगिनोक्रीन। ठीक है, ये आपको जरूर याद रखना है। नेक्स्ट अब बात करें इनकी फार्माकोलॉजिकल एक्शन की, तो दो तरीके होते हैं, एक होते हैं लोकल एक्शन होता है, एक सिस्टमिक एक्शन होता है। लोकल एक्शन की बात करें, they block the nerve end, यानी जो नर्व एंडिंग होती है इनको ये ब्लॉक कर देते हैं। They block the neuromuscular junction, और क्या करते हैं, जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन होते हैं उनको ब्लॉक कर देते हैं। They delay the release of acetylcholine from the motor neurons, यानी ये जो एसिटिकोलाइन रिलीज होता है उसको डिले डिले कर देते हैं, यानी मतलब लेट कर देते हैं, जैसे दस मिनट बाद होने वाला हो तो और उसको डिले कर देंगे वो एक घंटे बाद हो, मतलब एग्जाम्पल के तौर पर बता रहे हैं कहाँ से, मोटर न्यूरॉन से। अब सिस्टमिक एक्शन की बात करें तो सी एन एस पे they stimulate C N S in starting and then depress, यानी स्टार्टिंग में क्या करते हैं, ये स्टिमुलेट कर देते हैं यानी उकसाते हैं, उसके बाद डिप्रेस कर देते हैं। They produce rest restlessness, यानी ये प्रोड्यूस करते हैं रेस्टलेसनेस और मेंटल कंफ्यूजन भी ये प्रोड्यूस करते हैं। वही हम बात करें सी वी एस की, तो हार्ट पे कार्डियक डिप्रेशन होता है। ब्लड वेसल्स की बात करें तो वैसोडाइलेशन होती है, यानी वेसल जो है वो डायलेट हो जाती हैं और लो ब्लड प्रेशर हो जाता है। ठीक है, हमने लोकल एक्शन भी देखा क्या होता है, यानी नर्वस सिस्टम को ब्लॉक कर देता है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को भी ब्लॉक कर देता है और डिले कर देता है एसिटिकोलाइन को रिलीज होने के में। और सिस्टमेटिक एक्शन की बात करें तो सी एन एस और सी वी एस पे देखा, जो सी वी एस पे क्या करता है, जो हार्ट है कार्डियक डिप्रेशन कर देता है, ब्लड वेसल्स में देखें तो जो वेसल्स होते हैं उनको डायलेट कर देता है और लोअर ब्लड प्रेशर। अब देखते हैं Indication, यानी Indication का मतलब होता है आप किस कंडीशन में इनको दे सकते हो। They are used for infiltration anaesthesia, anaesthesia of an operative site by local injection, यानी इसे हम किसी भी लोकल बॉडी के लोकल पार्ट में इस्तेमाल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। They are used as anti arrhythmic agent की तरह भी हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। This are used to treat status epilepsy, जो स्टेटस एपिलेप्सी होती है इसको भी ट्रीट करने में यह हेल्प होती है। ठीक है, Indication की बात करें तो इन कंडीशन में हम दे सकते हैं। अब बात करें कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, कॉन्ट्रा इंडिकेशन का मतलब होता है कि किन कंडीशंस में आपको ये ड्रग नहीं देने हैं। They are contraindicated in coronary disease में, यानी कोरोनरी डिसीज में आप नहीं दे सकते हो, हार्ट फेल्योर में नहीं दे सकते हो, हार्ट ब्लॉकिंग में नहीं दे सकते हो और लीवर डिसीज में नहीं दे सकते हो। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है या एम सी क्यू में पूछ ले, मतलब जो इसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन कौन नहीं है, इसमें से तीन ऑप्शन दे दे कि हाँ भाई ये तो है, एक नहीं है, वो आपको टिक करना पड़ेगा, तो आप ये जरूर देखिए। डोजेस की बात करें तो lignocaine four M G should not exceed three hundred और फाइव हंड्रेड एम जी। ठीक है, फोर एम जी इसमें हम देनी है। प्रोक्रीन की बात करें तो twelve M G and should exceeded exceeded hundred M thousand M G. ठीक है, यानी इसमें हमें बारह एम जी तक देनी है या चार एम जी तक देनी है।
तो आज की क्लास में हमने क्या क्या देखा, देखिए सबसे पहले हमने बात की लोकल एनेस्थीसिया के बारे में, उसके बाद हमने उसकी Classification देखी, उसके बाद फार्माकोलॉजिकल एक्शन देखा उनका, Indication देखे, Contraindication यानी किस कंडीशन में हमें वो ड्रग नहीं देने हैं, और लास्ट में हमने देखे डोजेस। तो अगर आप इसकी पीडीएफ नोट डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, F D S pharmacy dot in से, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे हम डेली अपडेट डालते रहते हैं, जिससे क्या है आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। और लाइक करें और अपने फार्मेसी फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video.